आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, लद्दाख बॉर्डर पे बहुत ज़्यादा टेंशन है, आपको पता ही है एलएसी पे। और देखिए 99% चांसेस है कि वॉर नहीं होगा, ठीक है। हमारी सेना सक्षम है जवाब देने के लिए और 99% चांसेस हैं, बट फिर भी कुछ कह नहीं सकते, टेंशन्स तो है ही है। अभी डी एस्केलेशन का जो प्रोसेस है वो स्टार्ट है, आप देखते हैं आगे क्या होता है। फिलहाल ये वीडियो जो हम इसमें भारत की फौज और China की फौज दोनों का कंपैरिजन करेंगे। ये सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए है। मुझे कुछ रिक्वेस्ट आई थी, मैंने कहा चलो ठीक है मैं ये बता देता हूं। इस वीडियो का पर्पस ये बिल्कुल नहीं है कि हम वॉर को मोटिवेट करें, सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए हम कुछ बातें देखेंगे। एक्चुअली क्या है कि मैं ये देखता हूं कि China का जो ग्लोबल टाइम्स है, जो उनका माउथ पीस है, उनकी जो मीडिया है, वो बहुत ही ज्यादा बढ़ चढ़ के अपनी आर्मी को ग्लोरीफाई करती है। यकीनन कागज पे अगर आप देखेंगे तो China की आर्मी बहुत बड़ी है। अमेरिका के बाद China की आर्मी बहुत बड़ी है, चाहे वो एयरफोर्स हो, चाहे वो नेवी हो, चाहे वो मिलिट्री हो। लेकिन एक्चुअल में हकीकत कुछ और है। जो एक्सपर्ट्स हैं, जानकार हैं, उनका यह मानना है ग्राउंड रियलिटी कुछ और है। ग्राउंड पे China जो है इतना ताकतवर नहीं दिखता है। Quantity does not matter, quality matters, और क्वालिटी में भारत बहुत ज्यादा आगे है। तो आज हम बात करेंगे। एक चीज और बोलूंगा दोस्तों, देखिए ये टेंशन आपको पता ही है कि भारत और China के बीच में टेंशन हो रही है और ये मुश्किल वक्त है। इस मुश्किल वक्त में एक आपसे अपील करना चाहूंगा, भले ही हमको कितने भी ज्यादा मतभेद हो अपनी सरकारों से, ठीक है, मेरे भी रहते हैं नैतिक मतभेद, पॉलिसी पे मतभेद मेरे भी रहते हैं, ठीक है, लेकिन याद रखिए जब भी कोई एक्सटर्नल डेंजर होता है, अगर हम किसी देश से युद्ध लड़ने जा रहे हैं, आपको अपने देश का साथ देना है, अपनी सरकार का साथ देना है, सबको साथ में खड़ा होना है। याद रखिए इस समय क्रिटिसिज्म की कोई जगह नहीं है, क्योंकि अल्टीमेटली हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट हमारा देश है। तो भारतीय होने के नाते आपको साथ देना है हमारी आर्मी का, और जो सरकार डिसीजन ले रही है, आपने देखा अभी सरकार ने मीटिंग की, ठीक है, सारी पार्टीज को बुलाया। तो जब भी एक्सटर्नल वॉर, जब वॉर नहीं है तब तो ठीक है, डेमोक्रेसी है, मतभेद चलते हैं, बिल्कुल अपोज करिए, लेकिन जब एक्सटर्नल डेंजर हो हमेशा अपने देश के साथ खड़े रहिए, चाहे जो भी हो। समझ रहे हैं? तो जय हिंद, जय भारत। तो हम इस लेक्चर में देखेंगे इंडियन फोर्सेस और China की फोर्सेस के बीच में कंपैरिजन। यूपीएससी के लिए स्मार्ट कोर्स हमने बनाए हैं, आप StudyIQ का ऐप डाउनलोड करिए।
और वहां से आप अवेल कर सकते हैं। साथ ही साथ मैं ट्विटर पे आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी। दोस्तों ये देख लीजिए, ये आप थोड़ा सा मैं आपको एक बेसिक बता ही देता हूं, ठीक है। ये है China और आपको पता ही है कि ये पूरा सियाचिन ग्लेशियर है, ये अक्साई चिन, मतलब ये वाला अक्साई चिन एरिया है, ठीक है, जो पाकिस्तान ने, मतलब जो 1962 वॉर में China ने लिया था, और ये वाला जो एरिया है ये पाकिस्तान ने China को गिफ्ट में दे दिया था, ठीक है। अब दोस्तों गैलवान वैली में अगर हम बात करें, आपको पता ही है पंगोंग सो लेक जो है 135 किलोमीटर लंबी, उसका 35 किलोमीटर एरिया जो है वो भारत में आता है और 90 किलोमीटर China में है। अब बगल में माउंटेन्स बनी हुई हैं, फिंगर माउंटेन्स, ठीक है। China जो है, अब देखिए यहाँ पे एलएसी जो है, ये लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है, इसका प्रॉपर डिमार्केशन नहीं है, ये आपको पता ही है। अब जैसे एलओसी है, हमारी जो लाइन ऑफ कंट्रोल है, यहाँ पे प्रॉपर डिमार्केशन है, फेंसेस लगी हुई है, वो एरिया तुम्हारा, ये एरिया मेरा। एलएसी में है नहीं, China चाहता भी नहीं कि फेंसेस लगाई जाए। भारत ने कई बार कोशिश की है लेकिन China नहीं चाहता है, क्योंकि China का एडवांटेज है। China की आर्मी क्या करती है, आगे बढ़ती जाती है, अगर उसको कोई रोकने वाला नहीं होता तो वही तंबू गाड़ के बैठ जाती है। China का सीधी स्ट्रैटेजी होती है, इसलिए China को पीछे ढकेलना होता है। आपको एक और चीज बता दूं, उन्नीस सौ बासठ के बाद भारत से जितनी बार China भिड़ा है, इनडायरेक्टली भिड़ा है, ठीक है। 1962 वॉर भी दोस्तों हम एडवांटेज, मतलब काफी एक, कुछ गलतियां तो हुई, ठीक है, कुछ गलतियां हुई, लेकिन चलिए होता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन 1962 के बाद जितनी बार हम China से भिड़े हैं, उतनी बार भारत ने China को पीछे ढकेला है। हमेशा भारत की जीत हुई है। ये मैंने बताया ना कि China की स्ट्रैटेजी रहती है, वो आगे बढ़ते रहते हैं, ठीक है, चाहे वो 1967 में हो, फिर चाहे वो लेट 1980s में हो या 1975 में हो, जितनी बार China ने आगे आने की कोशिश की है हमने उसको पीछे ढकेल दिया है, ठीक है। तो ये अपने में ही बहुत सारी बातें कहता है। 1962 का भी वॉर हम जीत सकते थे, कुछ ऐसी चीजें थी अगर हम उनको करते तो जीत जाते, बट एनीवे वो एक अलग टॉपिक है, उसमें हम फिलहाल नहीं जाएंगे, जो है सो है, ठीक है। तो ये बोलना कि भारत जो है, कई बार ऐसा देखा, कई बार ऐसा लिखता है China कि जब ये डोकलाम इशू हुआ था तो उनका जो ग्लोबल टाइम्स है वो डेली खबरें निकालता था कि 1962 वॉर याद करो, 1962 वॉर याद करो। भारत बहुत ही मैच्योर देश है, वो ऐसा कुछ नहीं बोलता है, लेकिन नहीं भूलना चाहिए उनको कि भारत की आर्मी भी दुनिया की one of the biggest army है, समझ रहे हैं। और हम भी वक्त आने पे बहुत तगड़ा जवाब देते हैं। China को यह बात पता है बहुत अच्छे से, चीन को यह बात पता है कि इनसे हम भिड़ नहीं सकते, लॉस China को बहुत ज्यादा होगा, ठीक है। तो इसीलिए अभी डी एस्केलेशन शुरू है। अब दोस्तों अगर ओरिजिनल China की बात करें तो ओरिजिनल China तो बहुत छोटा था। देखो भैया क्या है, देखिए China के इतिहास में मैंने बहुत सारे लेक्चर, कम से कम 30 से 35 लेक्चर है, आप देख लीजिएगा, ठीक है।
अगर हम China की बात करें तो China है क्या? China पहले छोटा सा था, बस इतना ही एरिया तो था China का। ये जिंजियांग है, इसको China ने, ये तिब्बत को पूरा China ने लिया। भैया भारत से China की बाउंड्री कहां लगती थी? ठीक है, ये वाला जो आप एरिया देख रहे हैं ये तो तिब्बत था ना, ठीक है, भारत से कहां बाउंड्री लगती थी? लेकिन 1960 आते आते China ने तिब्बत को पूरा अपने कब्जे में ले लिया। इधर दलाई लामा भागे, फिर भारत आए, ठीक है, वो सीधे साधे लोग, दलाई लामा भारत और आज भी उनकी सरकार भारत से ही चलती है, ठीक है, इधर धर्मशाला मतलब हिमाचल प्रदेश से। तो अगर हम बात करें तो China ने सब कुछ कब्जा करके रखा है। ये मंचूरिया रीजन पे इसने कब्जा किया। ओरिजिनल China इतना बड़ा नहीं था, ठीक है, लेकिन एक्सपेंशन किया, एक्सपैंड किया China ने, ठीक है, जिंजियांग प्रोविंस को अपने कब्जे में लिया, जिंजियांग जो प्रोविंस है। और आपको बता दूं कि China की 70 टू 80% पॉपुलेशन ना यहां रहती है, ठीक है, इस एरिया में रहती है। ये एरिया में पॉपुलेशन काफी कम है क्योंकि ये वाला जो एरिया है ना ये बहुत ही हिली है, यहाँ पे जो टरेन है वो बहुत हिली है। ये देखिए ये वाले जो एरिया है, इनफैक्ट जो इनकी कैपिटल भी, जो बड़े बड़े शहर शंघाई हो गया और उसके बाद बीजिंग हो गया, वो भी आपको ये कोस्टल एरिया में ही मिलेंगे, समझ रहे हैं। ऐसा इसलिए है, ये देखिए बीजिंग है ना, ये बिल्कुल यहां से पास है कोस्टल एरिया में। ऐसा इसलिए है क्योंकि ये वाला एरिया जो है ना ये बहुत ही ज्यादा फेवरेबल है China के लिए, ठीक है। तो ये भी एक बहुत बड़ी बात है। अब हम बात करते हैं भारत और China के कंपैरिजन, भारत कितना ताकतवर है और China कितना ताकतवर है, ठीक है। देखिए अगर हम पेपर्स पे जाएं, मतलब अगर हम कागज पे बात करें तो यकीनन China के नंबर्स हमको ज्यादा लगते हैं। देखिए China की जो स्पेंडिंग है पिछले पांच सालों में लगातार बढ़ी है। शी जिनपिंग का ये कहना है, उनकी बायोग्राफी मैंने रिव्यू की है जब से वो आए हैं 2014 से, उनका ये कहना है कि हम 2050 तक China को दुनिया की सबसे बड़ी आर्मी बना देंगे, ठीक है। पीएलए को, पीपल लिबरेशन आर्मी जो है, उनको सबसे बड़ी आर्मी बना देंगे दुनिया की। ये China, ये शी जिनपिंग जो होते हैं China ड्रीम बोलते हैं, China का ये सपना है, है ना। अब अगर बात करें 261 बिलियन डॉलर China का इन्वेस्टमेंट है, 261 बिलियन डॉलर मिलिट्री पे स्पेंड किया है, 261 बिलियन डॉलर, ठीक है, इतनी स्पेंडिंग है जो लेटेस्ट अगर स्पेंडिंग की बात करें 2019 में। और भारत की है 71.1 बिलियन डॉलर। ये आप देख सकते हैं लगातार पांच सालों में China की स्पेंडिंग बढ़ी है। इस हिसाब से China जो है वो दूसरे नंबर पे है और भारत जो है मिलिट्री स्पेंडिंग के मामले में तीसरे नंबर पे है, समझ रहे हैं, 71.1 बिलियन डॉलर, ठीक है। भारत ने भी बहुत ज्यादा स्पेंड किया है, ठीक है, और China ने भी बहुत ज्यादा स्पेंड किया है, ठीक है। China ने भारत से तीन गुना ज्यादा स्पेंड किया है, उनका आकार बड़ा है, उनके पास फॉरेन रिजर्व ज्यादा है तो उनका बनता भी है, ठीक। उसके बाद हम बात करते हैं दोस्तों स्ट्रेंथ की, ठीक है। अब अगर बात करें एक्टिव पर्सनल्स, देखिए ये जो आंकड़े हैं, हाँ एक चीज मैं और बता दूं, ये जो मैं कंपैरिजन कर रहा हूं आपको नंबर्स जो है ना मिलिट्री के नहीं, ये एक्टिव पर्सनल स्ट्रेंथ तो ठीक है, बाकी जो टैंक्स, आर्मर्ड व्हीकल्स, ये टोटल एयरक्राफ्ट, इनके जो नंबर्स है ये अलग अलग आपको मिलेंगे, ठीक है, क्योंकि देश जो है कभी भी अपना अपने जो हथियार है उनका आंकड़ा जारी नहीं करते, वो फिगर्स कभी निकालते ही नहीं है, तो सब कुछ एस्टिमेशन पे बेस्ड होता है, ठीक है। तो मैंने बड़ी मेहनत की, मैंने बहुत सारी website, Hindustan Times, the Print, उसके बाद ग्लोबल फायर आर्म्स, बहुत सारी वेबसाइट देखी। उसके बाद फिर मैंने जो कॉमन निकला वो आपके सामने पेश कर रहा हूं। याद रखिएगा ये जो आंकड़े हैं ना, ये वेरी कर सकते हैं, हो सकता है आप किसी और वेबसाइट पे पढ़ें तो ये अलग मिले, लेकिन लगभग लगभग इसी के ही अराउंड मिलेंगे। ये चीज आपको क्लियर, बहुत बढ़िया। तो अब हम शुरू करते हैं। अगर हम स्ट्रेंथ, I am sorry, अगर हम स्ट्रेंथ की बात करें तो देखो भैया, China अगर एक्टिव पर्सनल जो एक्टिव है उसमें सबसे ज्यादा है। China की आर्मी में 22 लाख एक्टिव पर्सनल्स हैं। ये जो सोल्जर्स हैं ये बिल्कुल एक्टिव है, तैनात, युद्ध होगा तुरंत जाएंगे। और भारत के पास है 14 लाख, ठीक है, भारत के पास है 14 लाख। लेकिन यहां पे दोस्तों गेम बदलेगा। कैसे बदलेगा? भारत के पास रिजर्व पर्सनल कितने हैं? 21 लाख के करीब, ठीक है, 21 लाख के करीब। और China के पास रिजर्व कितने हैं? 5 लाख। तो टोटल मिलिट्री स्ट्रेंथ कितनी हुई China की? 27 लाख, भारत की 34 लाख। देखिए, और इसमें एक और चीज है, लीडरशिप। अगर हम टोटल मिलिट्री स्ट्रेंथ की बात करें तो भारत की 34 से 35 लाख के बीच में है, और ऐसे भारत दुनिया की सबसे बड़ी आर्मी है अगर स्ट्रेंथ के मामले में बात करें। लेकिन यहां पर अगर एक्टिव पर्सनल्स के मामले में बात करें तो China आगे है। देखिए, दो चीजें यहां पे China को पीछे ढकेलती हैं। मैंने बताया कि आपको कागज पे China बहुत ताकतवर लगेगा, लेकिन यहां पे दो चीजें हैं। सबसे पहले अभी जहां पे स्टैंड ऑफ हो रहा है, ठीक है, लद्दाख का जो एरिया है ना वो बड़ा मुश्किल है, वो इतना आसान, वहां पे प्रॉपर रोड्स नहीं है। रोड पे ही तो पूरा दौलत बेग ओल्डी रोड पे ही तो पूरा का पूरा झगड़ा हो रहा है। भारत ने जो दो सौ बासठ किलोमीटर की रोड बनाई है, ठीक है, तो लद्दाख वाले एरिया में, पंगोंग सो, सो, सो लेक वाले एरिया में प्रॉपर रोड्स नहीं है, ठीक है, वो हिली रीजन है, मुश्किल है वहां पे, ट्रांसपोर्टेशन मुश्किल होता है, इतना आसान नहीं होता है। पहली तो ये कुदरती बाधाएं China को रोकती है वहां पे, ठीक है। लेकिन एक और बहुत बड़ी चीज है जो China को पीछे ढकेलती है। देखिए, China के जो ऑफिसर्स हैं इनको ज्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, ये भी, इस पे भी सवाल उठता है, ठीक है। भारत के ऑफिसर्स बहुत ही ज्यादा एक्सपीरियंस है, लेकिन China के ऑफिसर्स को ज्यादा युद्ध का एक्सपीरियंस है ही नहीं। लास्ट जो युद्ध था, देखिए China ने सबसे पहले जब China बना, ठीक है, जब China में कम्युनिज्म आया, पीएलए जब बनी 1949, माओ जेडोंग ने जब बीजिंग से तियानमेन स्क्वायर से लाल झंडा फहरा दिया, उसके बाद से तुरंत China कोरियन वॉर में कूद गया 1950 से लेकर 53। अब किम जोंग उन की बायोग्राफी देखिएगा, मैंने उसमें कोरियन वॉर समझाया है पूरा का पूरा, ठीक है।
उसके बाद भारत से वॉर हुई 1962, फिर सोवियत से वॉर हुई, सीमा विवाद था 1969, और उसके बाद लास्ट जो वॉर थी वो वियतनाम से थी। उसमें China को बहुत ज्यादा जीत, बहुत बड़ी जीत कोई नहीं मिली थी 1979 जो वियतनाम वॉर की बात करें तो। China ने जो लास्ट वॉर लड़ी थी ना, एक्टिवली जो वो इन्वॉल्व हुए थे वो 1979 में हुए थे। उसके बाद China बिल्कुल शांत बैठा है। तो अब जो लीडर्स आ रहे हैं उनको फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस नहीं है युद्ध का। China की लीडरशिप, जो लीडर्स हैं ये इतने एफिशिएंट है ही नहीं, ऐसा जानकारों का मानना है। अब भारत की बात करते हैं। देखिए मैं एक एग्जांपल दूंगा आपको। आ, मेरा एक फ्रेंड है, ठीक है, बहुत ही ब्रिलियंट है, बहुत ही ज्यादा ब्रिलियंट है और थ्रू आउट टॉपर रहा है वो, ठीक है, 90%, 92%, काफी ज्यादा नॉलेज है। उसने कई बार सीडीएस और एनडीए का exam दिया। पहले उसने एनडीए का दिया, उसमें नहीं हुआ। एक बार हुआ एसएसबी में गया, नहीं हुआ, ठीक है, मतलब दो तीन बार उसने एसएसबी दिए थे। फिर उसने सीडीएस का भी कई बार दिया, नहीं हुआ उसका। कम से कम उसने 8 से 9 बार एसएसबी दिए होंगे, उसका नहीं हुआ। मतलब आप समझ रहे हैं। और बल्कि वो बहुत ब्रिलियंट है, एक्स्ट्राऑर्डिनरी। indian army कभी कॉम्प्रोमाइज करती ही नहीं है। Indian army takes best of the best, वो बेस्ट ऑफ द बेस्ट को लेती है। कभी भी indian army क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज करेगी ही नहीं। इसीलिए जो इंडिया में लीडरशिप है ना, भारत ने जितने भी युद्ध जीते हैं, कारगिल वॉर देखिए, कारगिल वॉर से टफ दोस्तों कुछ नहीं हो सकता। 1999 में कारगिल वॉर जब हुआ, मैंने पूरा सेपरेट लेक्चर लिया है, उससे टफ कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। पाकिस्तान की सेना पहाड़ पे जाके बैठी थी, भारत की सेना नीचे से ऊपर गई है, समझ रहे हैं। कैप्टन विक्रम बत्रा, मनोज कुमार पांडे नीचे से ऊपर गई है, जो कि बहुत ही मुश्किल था। उसके बावजूद पाकिस्तानियों को हरा दिया उन्होंने, ठीक है। इंपॉर्टेंट हिल्स पे, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पे भारत का कब्जा हो गया। तो भारत की जो लीडरशिप है ना, वो दुनिया की सबसे बेहतरीन लीडरशिप है, indian army की जो लीडरशिप है, क्योंकि indian army नेवर कॉम्प्रोमाइजेस। वो क्वालिटी पे ध्यान देती है, क्वांटिटी पे नहीं। indian army में ऑफिसर्स की कमी है, लेकिन उसके बावजूद जत्थे में ये रिक्रूटमेंट नहीं निकालते हैं। यूपीएससी exam कंडक्ट करवाती है और आपको खुद पता है जो सीडीएस दे रहे होंगे कितना टफ exam होता है वो। तो ये भारत के लिए बहुत बड़ा एडवांटेज है। And army forces is all about leadership. अगर आपकी लीडरशिप अच्छी तो आप कोई भी जंग जीत जाएंगे। कितने सारे एग्जांपल्स हैं, मैंने देखिए इतिहास के मेरे लेक्चर्स देखिए, मैंने जो कवर किए हैं, ऐसे एग्जांपल्स भरे हुए हैं। 2 लाख की आगे सेना खड़ी थी, 30,000 की 35,000 की सेना ने प्रॉपर स्ट्रेटजी से 2 लाख की सेना को हरा दिया। ऐसे कितने एग्जांपल्स हैं, समझ रहे हैं। तो अगर हम बात करें मिलिट्री स्ट्रेंथ में, भारत 34 लाख टोटल और China स्टैंड करता है 27 लाख। ये बिल्कुल पक्का है, ये तो आंकड़ा बिल्कुल सही है, ठीक है। ये ज्यादातर वेबसाइट पे और जो सिपरी है, ठीक है, वहां पे आपको यही मिलेगा। अब यहां पे थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, ये आंकड़ा जो है वो वेरी कर सकता है। मैंने ग्लोबल फायर आर्म्स पे ट्रस्ट किया है और एक प्रिंट और हिंदुस्तान टाइम्स का एक आर्टिकल था उस पर ट्रस्ट किया है, ठीक है। और भी मैंने बहुत सारा खोजा, उसके बाद जो कॉमन बना वो मैं आपके सामने रख रहा हूं। टैंक्स की बात करें तो भारत के पास चार हजार दो सौ बानवे टैंक्स हैं। इसमें T twenty one tanks, Bhishma, Arjun, कमाल के टैंक्स शामिल है, ठीक है। और China के पास लगभग पैंतीस सौ। अब ये कहीं पे आपको मिलेगा China के पास दस हजार से ज्यादा टैंक्स हैं, ठीक है। लेकिन अगर ग्लोबल फायर आर्म्स की माने तो ये चौंतीस सौ से पैंतीस सौ के बीच में है, ठीक है। लेकिन दोस्तों टैंक्स बेकार है। टैंक कहां पे यूज होगा? टैंक वहां पे यूज होगा जैसे जब प्लेन एरिया होगा, जैसे जब भारत और पाकिस्तान का युद्ध हुआ वहां पे टैंक यूज होगा। पहाड़ पे टैंक आप ले जाएंगे नामुमकिन है। देखिए फिर से देखिए मैप देखिए, ठीक है। मैंने क्या बताया, यहां पे इनकी जो मेन पॉपुलेशन है वो यहां पे रहती है, आपको यहां पे सब कुछ ट्रांसपोर्ट करना है, ठीक है। टैंक्स को ट्रांसपोर्ट करना बहुत मुश्किल होता है। हिली टेरेन पे टैंक्स का कोई काम ही नहीं होता, ठीक है। हिली टेरेन पे जब भी लड़ाई होती है ना, लद्दाख में लड़ाई होगी तो वहां पे टैंक बहुत मुश्किल नहीं होंगे, तभी आप देख रहे होंगे वहां पे टैंक में कुछ नहीं है, ठीक है। या तो उसके लिए प्रॉपर रोड बनाओ, तो मुश्किल होता है, ट्रांसपोर्टेशन में मुश्किल आती है। तो टैंक्स का हिली टेरेन में एज सच कोई यूज नहीं होता, समझ रहे हैं। उसके बाद आर्मर्ड फाइटिंग व्हीकल, इसमें भी यही चीज होती है। यहां पे China के पास एडवांटेज है, तैंतीस हजार China के पास है और भारत के पास आठ हजार छह सौ है, ठीक है। आर्टिलरी की बात करें तो भारत के पास अच्छा खासा फिगर है पांच हजार के करीब और यहां पे नौ हजार सात सौ के करीब। सेल्फ प्रोपेल्ड आर्टिलरी दो सौ नब्बे और China के पास सत्रह सौ दस। ये हां सबसे इंपॉर्टेंट, ये रॉकेट आर्टिलरी, ये भारत के नेगेटिव में जाएंगे। देखिए टैंक्स, आर्मर्ड फाइटिंग व्हीकल्स, ये तो मुश्किल होता है ट्रांसपोर्ट करने में मुश्किल होगी, अल्टीमेटली वहां पे सोल्जर्स को ही मोर्चा संभालना है, ठीक है। टैंक्स और आर्मर्ड फाइटिंग व्हीकल्स और ये सेल्फ प्रोपेल्ड आर्टिलरी, इसमें मुश्किल होती है। लेकिन ये जो रॉकेट आर्टिलरी होते हैं ना, रॉकेट लॉन्चर्स होते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। इसमें China को बहुत ज्यादा एडवांटेज है। China को ये ढाई हजार से ज्यादा China के पास रॉकेट आर्टिलरी है, भारत के पास दो सौ छियासठ के करीब है। इसमें China को एडवांटेज है, ठीक है। उसके बाद एयरफोर्स की बात करते हैं। एयर एयरफोर्स में भारत जो है वो China के बिल्कुल बराबरी खड़ा है, थोड़ा सा China को एडवांटेज है भारत के पास, लेकिन सुखोई है। अगर टोटल एयरक्राफ्ट की बात करें तो दो हज़ार एक सौ इकतालीस भारत के पास है और China के पास लगभग चौंतीस सौ के करीब है, ठीक है। जिसमें फाइटर एयरक्राफ्ट भा, भारत के पांच सौ अड़तीस है और China के बारह सौ बत्तीस है, दुगने, ठीक है। मल्टी रोल फिर तीन सौ उन्नीस और China के पास छह सौ उनतीस, अटैक एयरक्राफ्ट एक सौ बहत्तर और China के पास तीन सौ इकहत्तर। मतलब एयरक्राफ्ट के मामले में China की पावर ज्यादा है। लेकिन अगेन यहां पे भी दोस्तों हिली टेरेन में ना एक्चुअली में सब कुछ सोल्जर्स को ही देखना होता है। हाँ, एयरफोर्स का यहां पे बहुत बड़ा रोल होता है। लेकिन भारत की अगर ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट की बात करें तो भारत के पास ग्लोब मास्टर है, ठीक है। ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट की बात करें मतलब ट्रांसपोर्ट भी तो जरूरी होता है ना, तो यहां पे भारत और China बिल्कुल साथ में खड़े हैं।
China के पास भी लगभग 250, भारत के पास 250 और भारत के पास ग्लोब मास्टर है और ग्लोब मास्टर एक साथ बहुत सारे सोल्जर्स को ट्रांसपोर्ट कर सकता है। ये भारत के पॉजिटिव में है, ठीक है। और हेलीकॉप्टर्स की बात करें तो भारत के पास अपाचे हेलीकॉप्टर्स हैं। अच्छा, हेलीकॉप्टर्स, अटैक हेलीकॉप्टर्स की बात करें तो अपाचे, देखिए जो भारत के पास हेलीकॉप्टर्स है उन्होंने युद्ध को झेला है, ठीक है। अपाचे हेलीकॉप्टर्स कमाल के हेलीकॉप्टर्स, सबसे बेहतरीन हेलीकॉप्टर्स माने जाते हैं, ठीक है, और अमेरिका से ही लिया है। और अगर अपाचे हेलीकॉप्टर्स की बात करें तो सोवियत वॉर हो गया और बहुत सारे जहां पे भी अमेरिका ने अपनी सेनाएं भेजी हैं, अपाचे हेलीकॉप्टर्स ने अपनी योग्यता को दिखाया है। लेकिन याद रखिएगा, ये मैं जो बता रहा हूं ना, ये अभी तक टेस्ट नहीं हो पाए हैं, क्योंकि China जो है अभी तक एक्टिवली इन्वॉल्व नहीं रहा है किसी वॉर में 1979 के बाद, ठीक है। भारत के पास जो हथियार है वो टेस्ट हो चुके हैं, ठीक है, लेकिन इनके हेलीकॉप्टर एयरक्राफ्ट अभी तक टेस्ट नहीं हो पाएंगे, तो पता नहीं है कि जब ग्राउंड में आएंगे तो क्या परफॉर्मेंस होगा, समझ रहे हैं। तो ये चीज है। हालांकि भारत के पास हेलीकॉप्टर 725 है, लेकिन एफिशिएंट है। उसके बाद नेवी की बात करें, नेवी का यहां पे इतना कोई रोल खास है नहीं। देखिए नेवी में वैसे भी China की बैंड बजी पड़ी है, क्यों? देखिए भारत की बात करें, देखिए China की जो ज्यादातर नेवी है वो साउथ चाइना सी, क्योंकि साउथ चाइना सी को पूरा क्लेम करता है China, ठीक है। साउथ चाइना सी पे मेरा पूरा सेपरेट लेक्चर है, आप देख लीजिएगा। साउथ चाइना सी को, साउथ चाइना सी में China की बड़ी नेवल फोर्स है, उसको छोड़ के नहीं जा सकता China, आधी से ज्यादा तो वहां पे है, उसको छोड़ के जाएगा नहीं China. क्यों? इधर अमेरिका ने भी तो अपने जंगी बेड़े भेजे हैं ना, अमेरिका ने भी अपने एयरक्राफ्ट कैरियर तैनात कर दिए हैं, ठीक है। तो अगर साउथ चाइना सी की बात करें, मतलब साउथ चाइना सी कह रहा हूं, टोटल नेवल की बात करें तो China के पास है तो 780, भारत के पास 285, लेकिन याद रखिएगा इसमें आधी फोर्सेस साउथ चाइना सी में लगी हुई हैं, ठीक है। उसके बाद एक और चीज, भारत ने अभी ऑस्ट्रेलिया से भी मिलिट्री एग्रीमेंट साइन किया है। China बिल्कुल अकेला पड़ रहा है, आप देख रहे हैं। सोवियत रशिया कभी China की मदद करेगा नहीं, ठीक है। अमेरिका है भारत के साथ, भले ही अमेरिका का इंटरेस्ट है, ठीक है। याद रखिएगा यहां पे देश एक दूसरे का इसीलिए साथ दे रहे हैं क्योंकि उनका परमानेंट इंटरेस्ट है, है ना। In international politics there are no permanent enemies and permanent friends, only permanent interest, ठीक है। तो यहां पे देशों का परमानेंट इंटरेस्ट है, लेकिन है तो भारत, अमेरिका China के साथ, अमेरिका भारत के साथ, ठीक है। पाकिस्तान, पाकिस्तान को तो आप छोड़ ही दीजिए खैर, ठीक है, पाकिस्तान अभी इतना वो नहीं है, लेकिन China जो बिल्कुल अकेला पड़ गया है। रशिया China की मदद करने वाला है नहीं, भारत ने इधर ऑस्ट्रेलिया से मिलिट्री एग्रीमेंट साइन कर लिया है, यूरोप ने वैसे ही China को पूरा घेर के रखा हुआ है। मुश्किल है यहाँ पे China के लिए, China के जो एग्रेसिव स्टांस है उसके ही अगेंस्ट जाएगा, ठीक है ना। तो ये भी चीज है। फिर डिस्ट्रॉयर की बात करें तो इंडिया के पास 11 है, China के पास 36 है। फ्रिगेट्स की बात करें 15, 54। हाँ, सबमरीन्स में China बहुत ज्यादा आगे है, ठीक है। सबमरीन्स की बात करें, पनडुब्बी की बात करें तो China के पास 74 और भारत के पास 16 है, ठीक है। लेकिन भारत के पास एक ऐसा एयरक्राफ्ट है जो इन पनडुब्बियों को ढूंढ ढूंढ के मारता है, ठीक है। और उसके बाद अगर हम एयरक्राफ्ट कैरियर की बात करें तो China के पास 2 है और भारत के पास 1 है, लेकिन भारत के 3 एयरक्राफ्ट कैरियर रिटायर हो चुके हैं। तो भारत को अच्छा खासा, नहीं सॉरी, भारत के पास 2 है, ठीक है। तो भारत को यहां पे अच्छा खासा एक्सपीरियंस है, ठीक है। तो ये चीज है। पेपर पे यहां पे भले ही आपको लगे कि China की आर्मी ज्यादा है, लेकिन एक्चुअल में कुछ और ही है। जानकारों का यह मानना है कि China की आर्मी अगर ग्राउंड रियलिटी की बात करें तो मुसीबत में पड़ेगी अगर किसी भी स्ट्रांग नेशन से या अपने बराबर के नेशन में वो युद्ध में जाती है। इसीलिए China सोच समझ के कदम उठा रही है। फिर दोस्तों एक ये भी है ना कि भारत और China का ट्रेड बहुत अच्छा है, ठीक है, और अगर China कुछ भी करेगा तो अभी आप देख ही रहे हैं कि China के जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं उनको एक के बाद एक भारतीय सरकार निरस्त करती जा रही है, ठीक है। तो इनके ट्रेड पे बहुत ज्यादा असर पड़ेगा। China ने इतना पैसा कहां से लिया है जो मिलिट्री पे एक्सपेंड कर रहे हैं? सब बिजनेस से ही तो कमाया है ना। तो अगर China को बिल्कुल अलग करेंगे, वैसे तो पूरी दुनिया एक तरीके से China के खिलाफ उनको आवाज उठानी चाहिए, ठीक है, और उठा भी रही है। तो अगर China कुछ भी उल्टा सीधा करेगा तो ट्रेड पे बहुत ज्यादा नुकसान होगा। वॉर तो वैसे दोस्तों बहुत ही अनलाइकली है, 98 टू 99% वॉर नहीं ही होगी, ठीक है, लेकिन फिर भी कुछ कह नहीं सकते, बॉर्डर पे तनाव तो बना हुआ है, समझ रहे हैं। तो ये कंपैरिजन था, मैंने बताया कि ये जो फिगर्स है ये थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकते हैं, आप कुछ वेबसाइट पे देखें आपको अलग मिलेगा, कुछ पे अलग, लेकिन मैंने बिल्कुल बहुत सारी वेबसाइट को स्टडी करके ये फिगर्स आपके सामने रखे हैं, ठीक है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off. Asha.